इतिहासकारों ने गलत भारत के विद्यार्थियों को पढ़ाया कि वास्को डी गामा ने भारत के समुद्री मार्ग की या वास्को डी गामा ने भारत की खोज की। इसी प्रकार से एक और झूठ जिसकी भारत में पढ़ाने की जरूरत नहीं थी, Columbus ने America की खोज की। भारत के विद्यार्थियों को उससे कोई लेना देना नहीं था। या तो फिर पढ़ाते तो ये भी पढ़ाते कि Columbus के बाद में वहां के समाज पे किस प्रकार से Columbus के बाद के लोगों ने अत्याचार किया और वहां के जनजाति समाज को नष्ट करने का काम किया, क्योंकि वहां का समाज प्रकृति पूजक था, सूर्य का उपासक था। किस प्रकार से उनकी हत्याएं की गई, किस प्रकार से उनका मतांतरण किया गया। लेकिन दुर्भाग्य से वो सही तथ्य नहीं पढ़ाए, उल्टा भारत के विद्यार्थियों को पढ़ाते Columbus ने America की, की Columbus. मैं कहना चाहता हूं कि यदि किसी को लिखना था तो ये लिखना चाहिए था कि भारत का महानाविक वसुलून 8वीं शताब्दी में वहां जाता है और America स्थित सोन डियागो में वहां कई मंदिर का निर्माण करता है। ये वहां के एक संग्रहालय में आज भी तथ्य लिखे हुए हैं, वहां की लाइब्रेरी में आज भी रखे हैं तथ्य। अब यदि किसी को पढ़ाना ही होता तो सही पढ़ाना था कि यदि America की खोज थी तो भारत में हमारे पूर्वजों ने की है, हमारे पुरखों ने की है, Columbus ने America की खोज नहीं की। और हम गए तो हमने वहां की संस्कृति, माया संस्कृति वहां चलती थी, उसके साथ मिल करके उनका विकास में सहयोग दिया है। ये भारत का चिंतन और दर्शन है जिसको विद्यार्थियों को पढ़ाने की जरूरत थी। एक बहुत बड़ा एक वैज्ञानिक भूगोल के आधार पर एक बड़ा असत्य लगभग 1200-1300 साल तक दुनिया के क्षितिज पर लोग पढ़ाते रहे। अरस्तु, अरस्तु ने का सिद्धांत था, मान्यता थी कि पृथ्वी स्थिर है। बाद में टोलमी ने उसी को प्रकट किया, सिद्धांत को दिया, प्रतिपादित किया कि पृथ्वी स्थिर है। आप सोचिए, विचार करिए। बाद में कोपरनिकस ने क्या कहा, बाद में गैलीलियो ने क्या कहा, और आज हम किस सिद्धांत को मानते हैं। दुर्भाग्य से जो कोपरनिकस ने कहा सूर्य स्थिर का सिद्धांत, जो गैलीलियो ने कहा सूर्य स्थिर का सिद्धांत है ना, सूर्य स्थिर है, उसके पीछे सभी ग्रह आगे चक्कर लगाते हैं, घूमते पृथ्वी घूमती है। लेकिन हमारे ऋग्वेदों में आठ हज़ार साल पहले जिन्होंने ऋग्वेद को लिखा है, ऋग्वेद में लिखा है, चंद्रमा पृथ्वी के यानी अपने मातृ ग्रह के चक्कर लगाता है और मातृ ग्रह यानी पृथ्वी अपने पितृग्रह सूर्य के चक्कर लगाता है। यानी हमारे पूर्वजों ने पहले से ही सूर्य को स्थिर माना है और बाकी पृथ्वी चंद्रमा सब घूमते हैं, चक्कर लगाते हैं। आज का विज्ञान वैज्ञानिक दृष्टिकोण जिस बात को कहता है, हमारे पूर्वजों ने अपने शास्त्रों में लिखा है।